वेल्कम बैक फ्रेंश तूद जीएस प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल दोस्तो आज है फोर्थ अक्टूबर 2020 और आज की करेंट फिर में जितने भी इंपर्टेंट कुशन वनेगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब् किस राज ने पतिसरी अभ्यान यूजना की सुरुवात की है तो इसका एंसर हो जाएगा पश्चिम मंगाल ऑप्सेंट डी सही होगा तो पश्चिम मंगाल सरकार द्वरा पतिसरी अभ्यान नामा की नई यूजना की सुरुवात की गई है और ये सडक मरमत यूजना है जहा इन सड़कों की एक सूची तयार की है जिसे नई योजना की तहट मरम्मत किया जाएगा जहां राज की लोग सरकार की दीदी के बोलो पहल की माद्यम से मुखमंत्री तक पहुच सकेंगी ठीक है तो बात करें पश्चम बंगाल की तो यहाँ पर जो मुखमंत्री हैं वो हैं मम किया है तो यहाँ पर जो ऑप्सन है आंसर हो जाएगा असम ऑप्सन भी सही होगा तो असम के मुखमंत्री ने ओनलाइन पैंसन सब्मिसन और ट्रेकिंग सिस्टम कृतक जिता का एक नया पोर्टल लांच किया और इस पोर्टल को पैंसन भोगियों को उनके पैंसन संबंदी की दावों का निप्टान करने के लिए सुरू किया गया है पोर्टल की मदद से सिवानिवर्त सरकारी कमचारी पैंसन से संबंदित कागजात ऑनलाइन जमा कर सकेंगी और उन्हें अपनी पैंसन की इस्थिती की जांच करने का भी इसमें आउसर मलेगा और इस पोर्टल को भविश से पोर्टल के अनुरूप लॉंच किया गया है तो आप जान रखेंगे इस पोर्टल के माद्यम से कोई भी अपनी पैंसन की जो इस्थिती है उसको पता कर सकता है कि उसकी क्या कंडिक्शन है तो असम में इस तरह की सुरूआत हुई है तो असम की बात करें तो वह सकतोर है बंगला देश। उपसन ऐस ही होगा तो भारत नौसेना और बंगला देश की नौसेना की दोई पक्शिय this अनय अभ्यास बॉंगो सागर का दूसरा संश्खर बंगाल की खाड़ी में प्रारंब हो गया है और अभ्यास बंगो Kennyände का उप्यापक्ष और संचालन के ए इस दोरान सतह युद्ध अभ्यास और नाविक कला और हॉलिकॉप्टर संचालन का अभ्यास करेंगी इसके लावा चार से पांच अक्टूबर 2020 तक बंगाल की उत्तरी खाड़ी में भारत और मंगल देश की नौसेनाय सेंग तुरूप से गस्ती कॉर्परेट के तीसरे सत्र म को कहां पर कमीशन किया गया है कहां पर तैनात किया गया है तो इसका अंसर होजाएगा कलकत्ता यानि की कोलकाता option आपका बीस ही हो जाएगा तो भारतिये तटरचक पूत करना कलाता बढ़गवा की तैनाती कोलकाता में की गई है और ये गार्डन रीच सिफ पब्लिस एंड इंजीनियरिंग लिम्टेट द्वारा निर्मित फास्ट पेट्रॉल वैसल का पाचवा और अंतिम पूत है और जो की पतवार की संसोदित की रूप में भी चल सकता है यानि की इसको पतवार की माद्यम से भी चलाया जा सकता है और ये 34 नौट्स की गती से चल सकता है और इन पूतों की GSI द्वारा भारतिये नौसेनाओं को सौपा गया है और भारतिये तरचक पूत वैसल करना कलाता बरुवा का नाम एक युबा स्वतंतरता सेनानी के नाम पर रखा गया था जिने भारत छोड़ो अंदूलन के दोरां असम में गोली मार दी गई थी तो उनके नाम पर इसका नाम रखा गया है नेच्ट कोशन है कोशन नमर reaction PTCR परिक्षड एक निदान देने में 24 गंटे के समय लेती है लेकिन Reliance की यह जो किट है वो दो गंटे में ही किट का result देना का दावा करता है और Reliance Life Sciences नाम की इस किट को आर ग्रीन किट नाम दिया गया है आर ग्रीन किट ठीक है द्यार रखेंगे Q6 हाली में केंदर सरकार के नए स्रम सचेव कौन बने है तो इसका अंसर होगा अपूर्वा चंद्रा Option A सई होगा तो अपूर्वा चंद्रा केंदर सरकार की नए स्रम सचेव हैं और महराष्ट केडर के 1988 बैच की भारती प्रसासनिक सेवा आयर सथकारी चंद्रा ने उत्तरार्थ की सेवा निवर्ति के बाद हीरा लाल समरिया को नए स्रम सचेव के रूप में प्रतिस्थापित किया है ठीक है तो यह आपका six question complete हुआ next question देखते हैं question number seven हाली में किस central jail ने radio prison का सुबारम किया है तो इसका answer होगा साबरमती central jail option C सही होगा तो साबरमती में जो कि आहम्दाबाद में है तो साबरमती central jail ने राश्टर पता की 151 जैनती के आउसर पर radio prison का सुबारम किया है radio prison परसर की भीतर कैदियों को सैचिक कानूनी और स्वास्ट संबंदी विवरल प्रदान किया जाएगा radio prison साबरमती central jail की एक अनूथी पहल है जिसका उद्गाटन additional DZP KLN राव ने किया है right next question है question number eight हाली में विस्व संयम दिवस कम मनाया गया था तो इसका आंसर होगा 3 October option यहाँ पर डेस ही होगा तो विस्व संयम दिवस प्रतिवर्स 3 October को मनाया जाता है temperance movement सेक्टराज जमीर का में मादक पे पदारतों के उपभोग और उत्पात को सीमित करने या रोकने के लिए 19-20 सतापदी के दोरा एक संग्टित प्रियास था और तब से यह सबराब के करण होने वाली सामाजिक बुराईयों की प्रतिक्रिया की रूप में मनाया जाता है ठीक है कि नसा, सराब, इस तरह की चीजों को यूज करने में सहियम वरत है तो उसकी उपलक्ष में यह दिवस मनाया जाता है ठीक है नेक्स्ट कॉशन है कॉशन नमर 9 हाली में एक लाख कोरोना मौतों को पार करने वाला भारत विसमें किस क्रम का देश बना है तो इसका जो राइट अंसर है तीसरा ओप्सन सी सही होगा तो 2 अक्टूबर 2020 को भारत COVID-19 की करण एक लाख मौतों को पार करने वाला विसका तीसरा देश बन गया है भारत अभी तक कुल COVID-19 संबंदित मृतिव दर की मामले में अमेरिका और ब्राजील से पीछे है क्योंकि अमेरिका में 2,0,000 से अधिक मौते हो चुकी है जबकि ब्राजील में 1,44,000 लोगों की मृत्य हो चुकी है और तीसरे नमरब और भारत ने अभी हाली में 1,0,000 का अंकड़ा पार किया है वेस्टिक मौतों में भारत की जो हिस्सेदारी है वो एक अक्टूबर को 7.6 प्रत्सत से बढ़कर 9.6 प्रत्सत हो गई है ठीक है तो यह आपका 9th question complete हुआ next question है question number 10 हाल यह में India today health गीरी पुरुसकार किस राज को प्रदान किया गया है तो इसका जो right answer होगा केरल option A सई होगा ठीक है तो COVID-19 का मुकाबला करने वाले सरुस्रेश्ट राज के लिए केरल को India today का पुरुसकार मिला है India today health गीरी पुरुसकार की गोश्णा की गई है केंद्री स्वास्त मंत्री डॉक्टर हार्स वर्दन दोरा इसे पुरुसकार धन देने खर्च करने में सटीकता मृति उदर को कम करने अच्छी स्वास्त सेवा और राज सरकार की काम को सतरुता की रूप में देखती वी दिया गया है ठीक है तो यह रहे आज की वीडियो के टॉप 10 करेंट अफेर क्वेश्चन जो कि आपने इस्टेडी किये आगे देखती है आपर कल की करेंट अफेर क्वेश का आंसर तो कल आपसे पूछा गया था सेयुक्त राष्टर महा सभा कि किस क्रम को किस सतर को संबोधित किया है प्रदानमंत्री जी ने तो इसका आंसर होगा 75 वें सतर को तो कल मिश्टेक यह हुई थी कि 75 जो 75 आप्सन है वो आप्सन में ही नहीं दिया गया था तो इसके लिए वेरी वेरी सौरी आज यहाँ पर आपका सही आंसर दिया गया है कि 75 वें सतर को संबोधित किया है और जिन स्टुडेंट ने इसका सही आंसर दिया है उन्होंने बताया है कि आप्सन यहाँ पर सही नहीं दिया गया है इसका राइट आंसर 75 होगा तो उनकी तयारी काफी अच्छी चल रही है आगे देखते हैं यहाँ पर आज कल की GS quiz का उत्तर तो GS quiz का आंसर होगा निलगिरी परवत तोड़ा जन जाती कानेवास करती है निलगिरी परवत अब देखते हैं आज की quiz तो आज की क्योंच important है बहुत ही important है ट्राई की नए अध्यक्ष कौन बने हैं टेलिकॉम रेगुलिटरी अठोर्टी ओफ इंडिया इसकी नए अध्यक्ष कौन बने हैं तो चार आप्सन आपके सामने दिये गई हैं इसका अंसर comment box में दीजिए और दूसरा question आपका आज बहुत ही different है यानि कि इस question में कुछ detail में आपसे पूछा गया है PCS level का question है क्योंकि PCS 2019 में इस सवाल को पूछा गया है तो इसका अंसर आप comment box में बताईए सबसे पहले question को पढ़िए प्रिस्न है भारतिय पांचांग के संबंद में कौन सा या कौन सी कथन सही है आपको ये बताना है कि कथन कौन सा सही है या नहीं है तो दो कथन दिये गए हैं पहला यहां पर कथन है कि भारतिय पांचांग भारती राष्ट्री पांचाम विक्रम समवत पर आधारित है ये पहला कथन है दूसरा कथन ये है यानि कि सेकेंड स्टेटमेंट है राष्ट्री ये पंचांग 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था तो अगर आपको लगता है कि ये दोनों कथन सही है तो उप्सन C लगा दीजिए अगर आपको लगता है केवल एक ही कथन सही है दूसरा गलत है तो उप्सन A लगा दीजिए अगर आपको लगता है केवल दूसरा उप्सन सही है पहला गलत है तो आप उप्सन B लगाएंगे अगर आपको लगता है कि दोनों option गलत हैं तो option D लगाईएगा तो बहुत ही important और interesting question है इसका comment box में आप answer जरूर दीजिएगा question mark यहाँ पर दिया गया है यानि कि A, B, C, D में आप option जरूर दीजिए और साथी साथ ये भी बताईए कि इन में से पहला कतन सही है या दूसरा है या दोनों गलत है या दोनों सही है तो comment box में इसका answer आपस्थे दीजिएगा मिलते हैं next video में तब तक के लिए नमस्कार